Everyone, welcome back once again to our mobile application series. आज हम बात करने वाले हैं VMware की एक और टॉपिक पे। I know कुछ रिमेनिंग टॉपिक बचे हैं हमारे इस एप्लीकेशन के वीडियोस में, तो I am going to complete entire video today, जिससे आप अपने आप को प्रिपेयर कर सको एज ए VMware एडमिनिस्ट्रेटर। हम कोशिश करेंगे कि आपको हर एक पॉइंट, जो पॉइंट आपके इंटरव्यू को क्लियर इंटरव्यू प्रिपेयर करने में हेल्प करता है और जो कंटेंट हमारा VMware प्रोवाइड करता है, I am going to give you the complete information. तो चलिए, आज का जो एजेंडा है ना, आज हम अपने vCenter Server में स्टोरेज को कैसे मैनेज और कॉन्फ़िगर किया जाता है ये सीखने वाले हैं। ठीक है, मैं आपको सेटअप बता देता हूँ एक बार कि हमने जो सेटअप इस्टेब्लिश किया है उसमें क्या-क्या चीज़ें इन्वॉल्व कर रखी है। तो दो ESXi host है, ठीक है, हमने यहाँ पे दो ESXi host establish कर रखा है, ESXi host 1 और ESXi host 2, दो ESXi host हमने यहाँ पे मैनेज कर रखा है। ठीक है, एक vCenter Server है, एक यहाँ पे हमने vCenter Server लगा रखा है और एक डोमेन कंट्रोलर भी है अपने पास, एक हमने डोमेन कंट्रोलर लगा रखा है, ADDS server establish कर रखा है। और आज हम यहाँ पे दो share storage को अटैच करने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे हम दो share storage को अटैच करने वाले हैं, share storage 1 और share storage 2। डन। और ये हर एक vCenter Server से जुड़ा हुआ है। जाहिर सी बात है आपका डोमेन भी जुड़ा होना चाहिए, स्टोरेज का तो क्लस्टर बनेगा ही बनेगा, वो हमारे vCenter Server से जुड़ा है। ठीक है, तो आप इसको सेंट्रलाइज कंट्रोलर मान सकते हैं। vCenter Server वैसे भी सेंट्रलाइज कंट्रोलर है, पहले भी हमने डिस्कस किया था। तो अभी हम आपको गाइड करने वाले हैं एक एक स्टेप कि कैसे आप अपने vCenter Server environment में स्टोरेज से रिलेटेड क्या-क्या इशूज आ सकते हैं और स्टोरेज से रिलेटेड क्या-क्या ट्रबल शूटिंग आप मैनेज कर सकते हैं, राइट। तो चलिए मूव करते हैं अपने सेटअप पे और फटाफट से आपको Practical दिखाते देते हैं। ये vCenter Server है, ये ESXi में हमने vCenter Server dedicated vCenter Server लगा रखा है कि इसमें इसको हम सेपरेट ही रखेंगे। ये अपना डोमेन कंट्रोलर है क्लाउड डॉट कॉम के नाम से, ये ESXi 1 1.24 और ये ESXi 2 1.9, इसकी IP address हमें दिखाई पड़ रही है, राइट। तो ठीक है, कोई इशू नहीं, हम फटाफट से अपने vCenter Server को एक्सेस कर लेते हैं। vCenter Server की जो IP address है वो हमने दे रखी है 150।
एडवांस पे जाएंगे, प्रोसीड टू अनसेव पे जाएंगे, लॉन्च vSphere क्लाइंट, मतलब जो भी आपका vCenter Server को एक्सेस करने का तरीका है वो हम मेथड फॉलो करेंगे, और administrator at the rate vSphere dot local, जो भी आपने पासवर्ड दे रखा है, ठीक है, जो भी हमने पासवर्ड दे रखा है उस पासवर्ड के थ्रू इसको लॉगिन करा लेंगे। एक एक स्टेप ध्यान से समझना। और guys I am so sorry कि इतना डिले हुआ या लेट हुआ, बट हम कोशिश करेंगे कि आपको क्वालिटी वाला कंटेंट प्रोवाइड करने की। और आप, आप आपका व्हाट्सएप का नंबर हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, एंड uh, अपनी लिंक्डइन की प्रोफाइल जहाँ पे आप हमें डायरेक्टली कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, और साथ ही साथ अपना जो mobileapp का मैसेज बॉक्स है उसको आप यूटिलाइज़ करिए, मैसेज करिए, हम कोशिश करेंगे कि आपको तुरंत की तुरंत इमीडिएटली रिप्लाई करने के लिए। चलिए, ये अपने पास इन्वेंट्री आ गई vCenter Server की। ESXi कौन सी है, 1.24 और ये 1.9। इन्वेंट्री के केस में अभी भी हम यहाँ पे हैं। I am just going to open it, host and cluster पे जाते हैं। क्लास डीसी के नाम से हमने अटैच कर रखा है। क्लास डीसी के अंदर क्लास क्लस्टर भी हमने क्रिएट कर रखा है। तो एक काम करते हैं, अभी हम इसको करते हैं रिमूव, ताकि हम आपको आसानी से फिर से स्टेप बाय स्टेप पार्ट दिखा सकें कि किस तरीके से हम इसको बेस से स्टार्ट करते हैं और कैसे हम चीज़ों को मैनेज करेंगे। So that's why I am just going to remove it from inventory, ताकि स्टेप बाय स्टेप हम आपकी हेल्प कर सके to understand about storage management with our vCenter Server environment. ठीक है, क्लस्टर भी रिमूव कर देते हैं, no use of cluster, as such कोई सर्विस क्लस्टर पे रन नहीं कर रही थी तो डिलीट हो जाना चाहिए। चलिए, ये आ गए हम V C S A dot cloud dot com पे, और V C S A dot cloud dot com actual में क्या है ना, ये हमारा E S, vCenter Server है, और इस vCenter Server के ऊपर, इस vCenter Server की आ, मदद से हम अपने मल्टीपल ESXi host को कंट्रोल करते हैं। H A, D R S, multiple options यहाँ पे हमें दिखाई पड़ते हैं और उन सबको मैनेज करेंगे। आपने क्या करना है, vCenter Server पे राइट क्लिक करना है, डेटा सेंटर पे क्लिक कर देना है, और डेटा सेंटर में जिस भी नाम से आप डेटा सेंटर बनाना चाहते हैं, I am going to create with name of class DC यानी क्लास डेटा सेंटर, ओके कर देते हैं। ESXi host अपने पास दो हैं, 1.24 की और 1.9 की। दोनों ESXi host को आप यहाँ पे अटैच करो, राइट क्लिक करो, ऐड होस्ट पे जाओ, IP एड्रेस प्रोवाइड करो 1.24, नेक्स्ट करो, user ID and password, definitely इसका रूट यूज़र आईडी और पासवर्ड होगा आपका जो भी इंस्टॉलेशन के टाइम पे इस्तेमाल किया है। नेक्स्ट पे क्लिक किया, नेक्स्ट पे क्लिक किया और इंस्टॉल कर दिया। ठीक है, ये हमने पहला ESXi जो है अटैच कर लिया है।
सिंपल सा नेक्स्ट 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 करना है आपको E S X I host add करने के लिए। जो भी लाइसेंस वगैरह होगा वो इस पर्टिकुलर ऑप्शन में दिखाई पड़ जाएगा। जो वैलिडिटी होगी आपके लाइसेंस की इस पर्टिकुलर असाइनिंग लाइसेंस के आइकॉन पे दिखाई पड़ जाएगा। Next, lockdown mode, I don't want to make any changes with this particular option, next करते जाओ। वी एम लोकेशन, अगर कोई वर्चुअल मशीन है इसमें तो वो अटैच हो जाएगी, and click finish. We successfully proceeded to connect our E S X I one dot twenty five. ठीक है, ये हमारे पास पहला ई एस एक्स आई हमने जोड़ लिया है। दूसरे ई एस एक्स आई की I P address है 21, तो दूसरे ई एस एक्स आई को भी हम अटैच कर देते हैं, क्योंकि vCenter Server के अंदर आप मल्टीपल ई एस एक्स आई होस्ट को कनेक्ट कर सकते हैं। One ninety two dot one sixty eight dot one dot twenty one, next पे क्लिक किया, रूट पे क्लिक किया और यहाँ पे हमने पासवर्ड प्रोवाइड कर दिया। जो भी ई एस एक्स आई होस्ट का पासवर्ड है वो आप आसानी से यहाँ से प्रोवाइड कर देंगे and we just need to proceed for next next next, और उसमें हमारा ई एस एक्स आई होस्ट जो है सक्सेसफुली डेटा स्टोर में, डेटा सेंटर में अटैच हो जाएगा। मेक श्योर कि दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होना चाहिए, both machines must be communicate to each other, दोनों में पिंगिंग होनी चाहिए। Then you are able to make a changes, then you are able to attach our ESXi host. Still is in progress, तो you should check the communication first. इस vCenter Server में हमने दो ई एस एक्स आई को अटैच किया अभी, जस्ट वन इज वन डॉट ट्वेंटी फाइव और दूसरा हमने थर्टी फाइव को कनेक्ट कर दिया है, राइट। एजेंडा बिल्कुल क्लियर है, हम इनको स्टोरेज प्रोवाइड करने वाले हैं, share storage प्रोवाइड करने वाले हैं। तो कोशिश करेंगे ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करें कि अगर आपको vCenter Server को आ, का एक्सेस मिलता है और you have a rights related to all the all the services, तो आप कैसे स्टोरेज को मैनेज करेंगे। तो vCenter Server, उसके अंदर एक डेटा सेंटर, डेटा सेंटर के अंदर अभी क्लस्टर हमने नहीं तैयार किया है, E S X I host one, E S X I host two. Simple सा ई एस एक्स आई टू पे क्लिक करते हैं वन डॉट थर्टी फाइव पे, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो मल्टीपल ऑप्शंस आपको दिखाई पड़ रहे हैं। आपने क्लिक करना है कॉन्फ़िगर पे और अंडर द कॉन्फ़िगर आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाएंगे। Storage adapter, networking, virtual machine, system, ये आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन, मतलब ई एस एक्स आई को अलग से एक्सेस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है आपको, राइट। आपको हार्डवेयर या वर्चुअल फ्लैश जितनी भी सर्विसेज हैं, मीन्स एडिशनल जो ऑप्शन है एक ई एस एक्स आई को कंट्रोल और मैनेज करने के लिए vCenter आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है, बहुत सारी सर्विसेज और ऑप्शन प्रोवाइड करता है जिनकी मदद से आप अपने ई एस एक्स आई को प्रॉपर तरीके से कंट्रोल और मैनेज कर सकते हैं, राइट। हमारा एजेंडा है ये कि कैसे, किस तरीके से हम स्टोरेज को कॉन्फ़िगर करें vCenter Server के ज़रिए ई एस एक्स आई होस्ट को। तो हम बिल्कुल बेस से स्टार्ट करते हैं। पहला ही ऑप्शन आपको स्टोरेज का दिखाई पड़ रहा है। अंडर द storage एडेप्टर है, स्टोरेज डिवाइसेस है, होस्ट कैश कॉन्फ़िगरेशन है, प्रोटोकॉल एंड पॉइंट्स है और आईओ फिल्टर्स है।
इन सभी की मदद से हम अपने इन्वायरमेंट में अपने ESXi host को प्रॉपर तरीके से स्टोरेज असाइन कर सकते हैं। एडाप्टर बेस से स्टार्ट करते हैं। What is adapter? अब आप एडाप्टर की बात करते हो ना, तो जैसे ESXi host को आप I-SCSI protocol के थ्रू, एन एफ एस प्रोटोकॉल के ज़रिए, specially I S K Z, N F S, S M B protocol के ज़रिए share storage असाइन करने का काम करते हैं। एडाप्टर क्या करेगा, आपको एक वर्चुअल एडाप्टर तैयार करेगा जो I-SCSI के लिए अप्लीकेबल होगा। मीन्स अगर कहीं share storage पे आपने कुछ स्पेस डिस्ट्रीब्यूट किया, असाइन किया इसी ESXi host को, तो इसी अडाप्टर के ज़रिए आप कम्युनिकेट करा पाएंगे, राइट। आप देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन भी दिखाई पड़ रहा है, ऐड सॉफ्टवेयर अडाप्टर। अगर आपने अटैच कर रखा है तो ये ऑप्शन ग्रेड आउट हो जाएगा। अगर ESXi नया है तो आपको ये ऑप्शन हाईलाइट दिखाई पड़ेगा। चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। 25 में ऑप्शन ये दिखाई पड़ रहा है और यहाँ पे देखो 1 2 3 ऑप्शन दिखाई पड़ रहे हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है आपका I-SCSI का। ट्वेंटी थर्टी फाइव के अंदर की बात करें तो यहाँ पे भी अडेप्टर हाईलाइटेड है, लेकिन अगर जब क्लिक करेंगे तो ऐड I-SCSI adapter का ऑप्शन दिखाई पड़ जाएगा। इसका मतलब दोनों ESXi में I-SCSI adapter अभी असाइन नहीं किया गया है, दोनों, दोनों स्टोरेज में share storage नहीं असाइन किया गया, दोनों ESXi को share storage नहीं प्रोवाइड किया गया। 25 और 35 ये इनकी आईपी एड्रेस है। मैं आपको एक लाइव Practical दिखाता हूँ। इसको करते हैं मिनिमाइज। अपने सर्वर के मशीन के ऊपर आप मैनेजर पे जाएंगे, सर्वर मैनेजर ओपन करेंगे और ऐड रोल एंड फीचर्स पे जाएंगे। ऐड रोल एंड फीचर्स पे जाने के बाद नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट करिए और यहाँ पे आपको फाइल एंड storage सर्विसेज में जा करके ना I-SCSI का टूल या I-SCSI की सर्विस को इंस्टॉल कर देना है। मेरे केस में इस सर्वर पे ऑलरेडी हमने इंस्टॉल कर रखा है, that's why we are able to find it. लेकिन अगर आपको, मीन्स अगर आप नया सर्वर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें आपको मैनुअली इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो ये छोटा सा स्टेप है, आप स्टेप फॉलो करेंगे और सक्सेसफुली I-SCSI install कर देंगे। इंस्टॉलेशन के बाद आपको डैशबोर्ड में ही फाइल एंड storage सर्विसेज का आइकॉन दिखाई पड़ जाएगा। इस आइकॉन पे क्लिक करने के बाद I-SCSI दिखाई पड़ जाएगा और I-SCSI में आप जितना स्पेस डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, यस, जितना स्पेस आप डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं उस स्पेस को यहाँ पे क्रिएट करेंगे। समझने की कोशिश करिए, अभी हम लोग ट्रेनिंग में हैं, सर्वर को ही अपना share storage मान रहे हैं, राइट। सर्वर मशीन को ही हम अपना share storage मान रहे हैं और जितने भी ESXi host हैं उनको हम अपने इसी मशीन के ज़रिए, इसी सर्वर के थ्रू अपने ESXi host को स्टोरेज प्रोवाइड करेंगे। कैसे? टास्क पे क्लिक करो आप, न्यू I-SCSI पे क्लिक करो आप। स्पेस जहाँ पे ज़्यादा फ्री दिखाई पड़ रहा है तो ये एफ ड्राइव में इनफ स्पेस दिखाई पड़ रहा है, हमें 59 के आसपास अवेलेबल है। चलिए इसी में से उठा के दे देते हैं। नाम दे दीजिए share storage, ठीक है, नाम आप यूनिक रखेंगे।
How much you want to distribute, thirty gig enough है इसके लिए, चलो तीस जी बी का स्पेस हम दे देते हैं दोनों के लिए, ठीक है ना। और यहाँ पे new I S K G target, next, नाम दे दीजिए कोई सा भी, share again must be different क्योंकि ऑलरेडी हम यूज़ कर चुके हैं, न्यू। चलिए ठीक है। अब ये जो पैनल है ना, यहाँ पे आप अपने आईपी एड्रेस को असाइन करेंगे किसके, ESXi host के, जिनको आप डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं। तो अपने केस में एक अपने पास ESXi host की आईपी एड्रेस हो गई 1.25, दूसरे ESXi host की आईपी एड्रेस हम मेंशन कर देते हैं यहाँ पे one ninety two dot one sixty eight dot one dot thirty five, one dot twenty five, one dot thirty five, दो आईपी एड्रेस हमने दे दिया यहाँ पे। ओके किया, नेक्स्ट किया, नेक्स्ट किया और क्रिएट कर दिया। सक्सेसफुली हमने अपने दोनों आईपी एड्रेस को, ESXi के आईपी एड्रेस को मेंशन किया ताकि डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके। यहाँ का काम खत्म हो गया। अब आपको वेरीफाई कर लेना है कि जिस मशीन से आप स्पेस डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हो ना, वो दोनों ESXi को पिंग भी कर रहा है या नहीं। One ninety two one sixty eight dot one dot twenty five, चलिए रिप्लाई मिल रहा है हमें। और दूसरा थर्टी फाइव ESXi हमारे पास जो है वो है थर्टी फाइव। दोनों ही सिस्टम को हम कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, right. Now let's talk about, अब इनको अटैच करना है। तीस जी बी आपने डिस्ट्रीब्यूट तो कर दिया, बट ESXi में क्या ये दिख रहा है या नहीं वो आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, right. You should know about how we can manage it. So it's our responsibility. Back to the vCenter server, यहाँ पे हम आ जाते हैं vCenter server के केस में, और vCenter server के अंदर ESXi पे क्लिक किया, स्टोरेज डिवाइस पे क्लिक किया, तो इसके अंदर आई थिंक एक तीन सौ जी बी की हार्ड डिस्क हमने लगा रखी है, which is responsible to contain the VCSA। तो यहाँ पे मल्टीपल आपको स्टोरेज दिखाई पड़ रहा है, थ्री हंड्रेड गिग का स्टोरेज है, एट्टी गिग की हार्ड डिस्क है और सिक्सटी गिग की हार्ड डिस्क है। बट अनफॉर्चुनेटली ये सभी स्टोरेज जो है लोकल स्टोरेज कंसीडर किए जाएंगे। थर्टी फाइव में तो I don't think कि कोई स्टोरेज दिखेगा। साठ जी बी का एक हार्ड डिस्क अवेलेबल है और ये डी वी डी ड्राइव है। So I don't want to use D V D, अभी इसका यूसेज नहीं है, हम डी वी डी का इस्तेमाल करेंगे ओ एस इंस्टॉल करने के लिए, तो कोई दिक्कत नहीं। सिक्सटी गिग का स्पेस है। हम चाहते हैं कि जो ये तीस जी बी की हार्ड डिस्क आपने अभी डिस्ट्रीब्यूट की ना, ये तीस जी बी की हार्ड डिस्क अपने दोनों ESXi host को एंटरटेन करे, कनेक्ट कराएं। कैसे अटैच करेंगे? सर्वर की आईपी एड्रेस आप वेरीफाई कर लीजिए, वन डॉट हंड्रेड इसकी आईपी एड्रेस है, मीन्स जो ISKG डिस्ट्रीब्यूटर है ना, आईपी कॉन्फिग, उसकी आईपी एड्रेस है वन डॉट हंड्रेड, मतलब जो share storage है उसकी आईपी एड्रेस हंड्रेड दे रखी है। ESXi और share storage के बीच में कम्युनिकेशन हमने चेक कर लिया। अब बारी आती है कि उस स्पेस को कैसे अटैच किया जाए। आप स्टोरेज के पैनल पे आएंगे, कॉन्फ़िगरेशन में जा कर के ऐड सॉफ्टवेयर अडेप्टर पे जाएंगे। कितने सॉफ्टवेयर हैं? एक दो तीन सॉफ्टवेयर अडेप्टर मिलेंगे। हमें काम है ISKG अडेप्टर से।
आप डायरेक्टली I S K Z adapter को अटैच कर लेंगे। अटैच करने के बाद अगर आप, आप क्लिक करोगे तो ये ग्रेड आउट हो जाएगा, राइट। जब तक इंस्टॉल नहीं है ये आपका हाईलाइट रहेगा, और अगर आपने इंस्टॉल कर रखा है पहले से तो डेफिनेटली ये ग्रेड आउट हो जाएगा। अब ये I S K Z adapter आपको वेरीफाई कर लेना है कि जो हमने अभी अटैच किया, you just need to click on I S K Z adapter. यही हमारा अडेप्टर है जिसको हमने अभी अटैच किया। अटैच करने के बाद adapter status, general setting, multiple options आपको यहाँ पे दिखाई पड़ जाएंगे। हम एक्शन पे क्लिक करते हैं, इनेबल डिसेबल जो भी आपको एक्टिविटी परफॉर्म करनी है वो कर देंगे। Our responsibility to attach our storage, जो हमने I S K Z के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट किया है उस हार्ड डिस्क को इसमें कैसे अटैच किया जा सकता है। बहुत ही बेसिक सा मेथड है आपके पास। We just need to, we haven't authorize anything. हम अभी यहाँ पे क्या करेंगे, अपने share storage का जहाँ पे I S K Z distribute किया गया है ना, उसका पाथ प्रोवाइड कर देंगे। पाथ मतलब आईपी एड्रेस प्रोवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे ये तो डिवाइस की प्रॉपर्टीज़ हो गई, डिसेबल इनेबल। यहाँ पे इंफॉर्मेशन अबाउट लन अगर आपने तैयार कर रखा है या अटैच कर रखा है तो ये हो गया पाथ। पाथ में जहाँ से आप, अगर आपने कोई ESXi का लन जोड़ रखा है तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। एक है डायनेमिक डिस्कवरी और दूसरा है स्टैटिक डिस्कवरी, ठीक है। हमें क्या करना है, डायनेमिक डिस्कवरी, क्योंकि हमारा जो स्टोरेज है वो हमारा share storage है और इसको विंडो पे हमने इंस्टॉल कर रखा है। Just need to click here, add पे क्लिक करो आप, आप उस I S K Z server का आईपी एड्रेस दे दीजिए। हमारे I S K Z server का आईपी एड्रेस है वन डॉट हंड्रेड, राइट, जहाँ से डिस्ट्रीब्यूट किया तीस जी बी का स्पेस, one dot hundred three two six zero ये लॉजिकल पोर्ट है। जब आप इस स्टोरेज को अटैच करते हैं ना, वो आपका थ्री टू सिक्स जीरो से आप अटैच करेंगे। क्लिक करिए, वी सक्सेसफुली अटैच वन डॉट हंड्रेड और एक बार हम पेज को क्या करते हैं, रिफ्रेश कर देते हैं, ठीक है। रिफ्रेश को करने के बाद रीस्कैन स्टोरेज, क्योंकि अटैचमेंट हो गया, अटैच हमने कर दिया है। अब आपका जो स्टोरेज है, तीस जी बी का जो स्टोरेज है, वो आप अपने ESXi के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए छोड़िए, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी हम 35 में आ जाते हैं और 35 में भी पहले तो एडाप्टर आप एक्टिवेट कर लो। एडाप्टर को कनेक्ट करने के बाद आप इसी एडाप्टर की प्रॉपर्टीज़ में जा कर के share storage, this is the ESXi host, I S K Z adapter, select करो इसको और डायनेमिक डिस्कवरी पे जाओ, ऐड I S K Z server पे जाओ। क्लिक करने के बाद ऐड पे क्लिक करो और यहाँ पे अपने सर्वर का आईपी एड्रेस मेंशन कर दो। हम एक ही स्पेस मीन्स जो थर्टी गिग का स्पेस है, लन है, वो हम दोनों के साथ अटैच करना चाहते हैं बेसिकली।
राइट। सो हमें तीस जी बी का स्पेस अपने वन डॉट ट्वेंटी फाइव पे, तीस जी बी के स्पेस वन डॉट थर्टी फाइव पे दिखना चाहिए। पेज को रिफ्रेश करते हैं, स्कैन करते हैं स्टोरेज को जो जुड़ा हुआ है, और एक बार स्टोरेज पे आ जाते हैं। यहाँ पे M S F T thirty gig का स्पेस आपको दिखाई पड़ रहा है। आ जाइए यहाँ पे पच्चीस पे M S F T thirty gig का स्पेस यहाँ पे भी दिखाई पड़ रहा है। तीस जी बी का स्पेस जस्ट हमने अभी अटैच किया। I S K G is a type of protocol. अभी हमने ट्रेनिंग के लिए, मीन्स क्योंकि वी आर ऑन ट्रेनिंग, अभी हमने इसको सर्वर से अटैच किया, बट रियल इन्वायरमेंट में ये share storage से आएगा। अभी हमने इसको सर्वर से अटैच किया क्योंकि अपने पास कोई स्टोरेज शेयर का है नहीं, तो हमने इसी मशीन का इस्तेमाल करके, मीन्स अपने सर्वर ट्वेंटी ट्वेल्व, ट्वेंटी सिक्सटीन का इस्तेमाल करके I S K G service install की और उसके ज़रिए हमने इसको असाइन कर दिया। उम्मीद है ये समझ में आ गया होगा बात। कोई दिक्कत, कोई क्वेश्चन या कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, लिंक्डइन पे फॉलो करो आप, व्हाट्सएप करो, या फिर mobileapp में जो मैसेज वाला पैनल है उस पर भी आप कोऑर्डिनेट कर सकते हो। ठीक है, अब बात आती है मेंटेनेंस की। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि ये स्टोरेज है क्या। एम एस एफ टी मतलब माइक्रोसॉफ्ट, यहाँ पे आइडेंटिफायर ये, टाइप ये, लोकेशन ये है जहाँ से स्पेस डिस्ट्रीब्यूट किया गया, और ये आपकी हार्ड डिस्क। ठीक है, हार्डवेयर है नहीं because we establish work V M work station, तो ऐसा कुछ इशू नहीं है, एवरीथिंग इज ओके। और क्या क्या देखने को मिल सकता है यहाँ पे, पाथ डिटेल, पाथ की बात करें तो यस, पाथ हमारा एक्टिव है, एक्टिव इन द सेंस कि आपका स्टोरेज जो है जुड़ा हुआ है। अगर ये एक्टिव नहीं दिखाई पड़ रहा है, एरर दिखाई पड़ रहा है, आपको इश्यूज आ रहे हैं स्टोरेज को मैनेज करने के लिए, तब आप I S K G service को फिर से देखेंगे। बहुत सारे ऑप्शन हैं, रिफ्रेश है, डी अटैच है, रीनेम है और इरेज पार्टीशन। अगर आपने कोई पार्टीशन तैयार कर रखा है तो उस पार्टीशन को आप इरेज कर सकते हैं। साथ ही साथ mark as a flash disk, mark as a local disk, local storage, mark as a permanently reserved, reserved storage, ये सभी ऑप्शन आप इसमें मैनेज कर सकते हैं। अब आपको कोई वर्चुअल मशीन बनानी है, मान लीजिए हम एक वीएम बनाते हैं, अभी तो ये ज़ीरो है, राइट, अभी ये हार्ड डिस्क ज़ीरो है, अभी कोई यूटिलाइजेशन नहीं हुआ। मैं इसमें एक वीएम अटैच कर देता हूँ। Go to the virtual machine, next पे क्लिक किया, नाम दे दीजिए आप अपने अकॉर्डिंग, जो भी विंडोज़ का वर्चुअल मशीन का नाम मेंशन करना चाहते हैं, तो विंडोज़ इलेवन हम यहाँ पे एक वीएम क्रिएट कर लेते हैं। थर्टी फाइव में रखना है, स्टोरेज ध्यान से देखना कि स्टोरेज कौन सा होना चाहिए आपके पास। सेलेक्ट स्टोरेज में अभी अपने पास कोई भी ऑप्शन नहीं दिखाई पड़ रहा है, तो let's wait for few second, क्योंकि हमने जस्ट अभी जोड़ा है।
We are unable to find any storage. यहाँ पे अभी कोई storage हाईलाइट नहीं हुआ, जबकि storage आपका ISCSI में दिख रहा है। अब क्वेश्चन ये आता है कि इस, इसको एक्टिवेट कैसे करेंगे। एक्टिवेट करने के लिए we just need to select it, और सेलेक्ट करने के बाद मार्क एज लोकल यस कर दो। रिफ्रेश करते हैं इसको। डिस्क में पार्टीशन तैयार है। Let me create one virtual machine again. हमें storage दिखना चाहिए, राइट। विन 10, विन 11 आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या रखना चाहते हैं। Still we are able to find. थोड़ा सा हम इंतजार करेंगे और उसके बाद फिर वीएम हमारी हाईलाइट हो जाएगी। लेट्स वेट, और इसको हम कर देंगे रीस्कैन, ठीक है। कैंसिल करना पड़ेगा हमें इसको। Just need to click here और इसको रिफ्रेश कर देते हैं पेज को, ठीक है। तो ISCSI में आपका तीस जी बी स्पेस दिख रहा है, बट, uh, जब आप वीएम क्रिएट कर रहे हैं तो उस storage में कोई आपका डिस्क नहीं दिखाई पड़ रहा है। आप एक्शन पे जाएंगे, इस ESXi के storage पे जाएंगे और यहाँ पे पहले से अगर अटैच था नहीं दिख रहा है तो रीस्कैन करा लेंगे, नहीं तो हम वी एम एफ एस न्यू कर देंगे। तीस जी बी का स्पेस आपने जोड़ा था, आप इसको क्लिक करो, नेक्स्ट करो, नेक्स्ट करो, और कितना इस्तेमाल करना है, पूरा का पूरा स्पेस यूज़ करना है या कुछ बचा के रखना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। I am going to use entire space. पूरा का पूरा तीस जी बी का स्पेस हमने यहाँ पे अटैच कर लिया और यही स्पेस हम 35 को भी देना चाहते हैं। कितने हैं, एक दो तीन storage यहाँ पे अवेलेबल है। एन एफ एस हमारा डिलीट हो चुका है, तो I am just going to remove it, इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है हमें, so will remove it, we don't want to use it, क्योंकि जो डिस्ट्रीब्यूट किया था वो storage अभी अवेलेबल नहीं है। तो आप सिंपल सा थर्टी फाइव, ट्वेंटी फाइव पे क्लिक करो, एक्शन पे जाओ, ऐड storage पे जाओ, न्यू storage पे जाओ और उसी तीस जी बी के स्पेस को आप क्या करेंगे, अटैच करा लेंगे। सेम थर्टी गिग को आप अटैच कर लेंगे। एक जगह पे अटैच हुआ तो आपको बस रिफ्रेश करना है पेज को, यानी रीस्कैन कराना है। Go to the storage and just need to click here, rescan.
Data storage यहाँ पे आ गया अपने पास 29 पॉइंट समथिंग स्पेस जीबी जो अभी हमने रिसेंटली अटैच किया है। चलिए एवरीथिंग इज ओके, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। यही स्टोरेज है आपका 29.75, 28.34 फ्री स्पेस, ये 25 में भी सेम ही स्पेस आपको दिखेगा। अब चलिए एक वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हैं इसमें। Right click, go to the virtual machine, next पे क्लिक किया, type the virtual machine name Windows 10 और नेक्स्ट, नेक्स्ट, स्पेस आ गया आपके पास 29 का, ये share storage है। नेक्स्ट किया, I don't want to make any changes, next, 64 bit ही रखना है हमें और यहाँ पे चेंजेस कर देते हैं। 15 जी बी इनफ है स्पेस इसके लिए और 2 जी बी की हार्ड रैम, 2 कोर का प्रोसेसर, और यहाँ पे आपने क्या करना है, स्टोरेज को थिन प्रोविजन में रखो, <coughs> अदरवाइज ये क्रिएट करेगा प्रॉब्लम। सेलेक्ट storage, यहाँ पे आपने करना है thin provision, new hard disk, default policy, no need to do anything. Thick की जगह पे आप थिन प्रोविजन। इससे क्या होगा कि जो स्पेस आपका, जितना डेटा आप अपलोड करेंगे उतना ही स्पेस कंज्यूम करेगा। I am going to proceed with next, finish. एक वर्चुअल हमने मशीन प्रोसीड की है, टास्क को हमने हाइड कर दिया। चलो टास्क यहाँ पे ओपन कर लेते हैं ताकि हमें एक्टिविटी दिखती रहे ना कि क्या कर रहे हो आप। वर्चुअल मशीन क्रिएट हो चुकी है, चलिए देखते हैं इसको। विंडोज़ 10 स्पेस कहाँ से दिया हमने, स्टोरेज पे देखेंगे तो ये आपका डेटा स्टोर I-SCSI. इस तरीके से आप स्टोरेज को मैनेज कर सकते हैं। उम्मीद है कि हर एक स्टेप आपको समझ में आ गया होगा। कहीं पे कोई डाउट, कहीं पे कोई क्वेश्चन लगता है तो आप मैसेज करिए, कमेंट करिए, और साथ ही साथ आप हमें इंस्टाग्राम पे और लिंक्डइन पे भी फॉलो कर सकते हैं। Take care guys, bye bye, मिलते हैं अगली क्लास में।